हेलो स्टूडेंट माइनेम इस मदू भलना तूडे टॉपिक इस हाइड्रोजन मैंने अल्रेडी कुछ चैप्टर इसके अप्लोड कर रखे हैं आप उसमें से देख सकते हो आज का जो न्यू टॉपिक है वो हाइड्रोजन है सबसे पहले हम हाइड्रोजन के बारे में जानें कि हाइड्रोजन है क्या सबसे पहले लिखेंगे हाइड्रोजन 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 क्या है नॉन मैटल है फर्स्ट प्रॉपर्टीज की क्या है इस इसे नॉन मैटल ठीक है उसके बाद क्या है कि यह लाइटस्ट एलिमेंट है अगर आपको पूछा जाए कि लाइ तो आप H लिखो गए, ठीक है, अगर इसका पूछा जाएं, कि molecular formula, molecular, symbol H होता है, molecular formula इसका होता है, formula H2, ठीक है, और अगर इसकी atomicity पूछा जाएं, atomicity, atomicity, hydrogen, देखो, hydrogen का molecular formula H2 है, तो इसकी atomicity होएगी, वो 2 होएगी, अगर यहाँ पे ऐसे होता, तो आप water का formula होता, तो आपको पूछा जाता कि इसकी atomicity बताओ, hydrogen कितनी है, 2, oxygen कितनी है, 1, दोनों को plus करते तो यह water की atomicity होती है, लेकिन hydrogen की atomicity कितनी है, 2, अब अगर पूछा जाएं कि यह नाम किसने दिया था, तो Anton, Antoni, Levisher, Levisher, यह important term है, one-one marks जो है cover होएंगे इसमें, और आपको अगर पूछा जाएं कि यह drive किसने किया था, drive from, drive from, hydro, hydrogenous, hydro का मतलब होता है, इतना, hydro का मतलब होता है, water, और, genius का मतलब होता है, producer, अगर आपको पूछा जाएं कि water, producer, gas कौन सी है, water, producer, gas कौन सी है, तो आप लिखोगे hydrogen, क्या लिखेंगे hydrogen, आप देखो hydrogen, जब oxygen के साथ combine करती है, तो what will happen, जब hydrogen, oxygen के साथ react करती है, तो यह water form करती है, तो इसका formula आएगा, यह reaction दिखाएगा, यह जो है water form, तो भी hydrogen भी gas है, oxygen भी gas है, और water, H2O, यह liquid form करेगा, दो gases मिलके liquid form करती है, अब जो है, यह third most abundant element, अगर आपको पूछा जाए कि earth surface के ऊपर hydrogen कैसे है, तो आप लिखोगे, थर्ड मोस्ट, थर्ड मोस्ट अबंडन्ट एलिमेंट, अब देखो, इसमें जो है कुछ properties ऐसी हैं, जिसको हम आगे शो करेंगे, कि hydrogen पाया कहा जाता है, acids में भी hydrogen होता है, अब आप उसके बारे में लिख सकते हो, कि hydrogen किस-किस में पाया जाता है, जैसे acid भी hydrogen contain करते हैं, जैसे H2SO4, ठीक है, nitric acid, HNO3, HCl, hydrochloric acid, फिर जो है, many alkalis, many alkalis, many alkalis, जो है, and base contain hydrogen, तो मतलब जैसे sodium hydroxide, sodium hydroxide, और CAOH2, calcium hydroxide, ammonium hydroxide, NH4, OH, ठीक है, अब वो salt, कई salt, जो है, hydrogen contain करते हैं, कैसे, ammonium chloride, ये salt है, और साथ में, जो है, sodium acetate, CH3, COONH, इसको बोलते हैं, sodium acetate, ठीक है, organic, जो है, organic में भी इसका role पाया जाता है, hydrogen का, कैसे, methane, CH4, आगे है, ethyl alcohol, C2H5OH, ठीक है, और ether अगर पूछा जाए, तो C2H6O, ठीक है, अब जो है, laboratory preparation देखते हैं, hydrogen की, preparation of, preparation, preparation of hydrogen, preparation of hydrogen, मैं try करते हूँ, आपको समझाने की, बीटकर बनाओ सबसे पहले, ये मैंने एक बीटकर बनाया, इसमें, दो electrodes लगाएंगे, यहाँ पे, दो inverted test tube लगाओ, यहाँ पे, दो test tube लगाईगे, मैं रफली बना रही हूँ, आपको अपनी बुक में देख सकते हो, यहाँ पे यह जो है, electrodes है, ठीक है, यह जो है, इसको बाद में बैटरी के साथ जोड़ा जाएगा, यहाँ पे wires है, इसको यहाँ पे बैटरी के साथ connect किया गया, बैटरी जो है, 6V बैटरी है, यहाँ पे connect किया गया, यहाँ पे एक switch लगाएंगे, यह switch है और यहाँ पे यह जो है anode है, anode में positive sign होता है और electrode में, cathode में, cathode, यह जो है negative sign यहाँ शो होता है, यह कुन है electrodes, graphite, graphite electrodes, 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 ठीक है जी, और जो है यहाँ पे, यहाँ पे oxygen collect होती है, और यहाँ पे जो है hydrogen collect होती है, यह जो electrodes को emerge किया गया किसमे, electrolyte, electrolyte मतब water के अंदर, sulfuric drop of sulfuric acid डाला गया, drop of sulfuric acid डाला गया, तो यह बन गया यहाँ पे acid diluted water, तो उसको electrolyte बोलते हैं, अब यहाँ पे देखो electrolysis process क्या होता है, कि जब आप current pass करते हो किसी liquid में से, तो उसमें changes होते हैं, अब देखो जब आपने यहाँ पे switch on किया, तो यह current pass हुआ, तो यहाँ पे जो है, ग्रेफाइट ही क्यों यूज किया जाता है, तो आप लिख सकते हो, ग्रेफाइट is good conductor of electricity, अगर आपको पूछा जाएं कि acid diluted water ही क्यों यूज किया जाता है, acid diluted water, acid diluted water होता है, जिसमें आप कुछ water के अंदर कुछ drop sulfuric acid की बनाते हो, क्योंकि यह orange form करती है, form orange, form orange, अगर आपको पूछा जाएं कि hydrogen, oxygen कहां collect होती है, oxygen collection, collected, तो यह हमेशा anode पे होएगी, anode, anode के उपर हमेशा positive sign होता है, और अगर आपको पूछा जाएं कि hydrogen कहां collect होती है, hydrogen collected, तो आप लिखोगे, cathode के उपर, cathode के उपर, तो यहाँ पे कौन सा sign होता है, negative sign, ठीक है, अब आपको पूछा जाएं कि what will happen when electricity pass through acid diluted water, तो आप लिखोगे, जब हमने water में से, electricity, water में से, electricity pass करी, electricity, electricity pass करी, तो यह split हो गया hydrogen और oxygen में, अब हम इसको balance करेंगे, तो यह 2H बनेगा, और यहाँ पे जो है 2 बनेगा, ठीक है जी, hopes हो कि आपको यह समझ आया होगा, अब देखो, जो hydrogen है, वो जैसे हमारे पास potassium, calcium, potassium, sodium और calcium, यह highly reactive metal है, तो यह जब हम इसको cold water के साथ react करेंगे, यह हमेशा cold water के साथ react करती है, तो KOH और hydrogen gas form होगी, इसी तरह sodium है, sodium जब water के साथ react करेगा, तो यह sodium hydroxide form करेगा, और साथ में water form करेगा, इसी तरह calcium जब cold water के साथ react करेगा, तो यह calcium hydroxide बनाएगा, और साथ में water form करेगा, ठीक है जी, अब देखो, यह वली जो तीनों metal है, वो किस से react होती है, cold water के साथ react करती है, ठीक है, और hydrogen gas form करती है, इसी तरह magnesium है, magnesium जब water के साथ react करेगी, यह hot water के साथ react करती है, पानी को गरम करना पड़ता है, hot water होगा, तो ही react करेगी, तो यह magnesium hydroxide बनाएगी, और साथ में hydrogen gas produce करेगी, इसी तरह zinc, zinc जब react करेगी, zinc hot water के साथ react नहीं करती, यह steam के साथ react करती है, zinc जो है, steam के साथ react करेगी, जब steam के साथ react करेगी, तो zinc oxide बनेगा, साथ में hydrogen बनेगा, इसी तरह aluminium है, aluminium जब water के साथ react करेगी, यह भी hot water है, hot water के साथ react करेगी, तो यह बनाएगा aluminium oxide, और साथ में hydrogen जो है, और आप इसको balance कर सकते हो, तो यह मैंने balance कर दिया, अब iron को जब हम react करेंगे, steam के साथ, तो यह reaction आएगा, Fe3OH plus 4 hydrogen, तो Fe3OH होता है, ferro, porospheric acid, oxide, porospheric oxide, अब देखो, hydrogen होर कैसे form होता है, preparation of hydrogen from acid, अब अगर acids हों हमारे पास, acids हों, तो hydrogen कैसे form होगा, magnesium को, जब आप hydrochloric diluted, hydrochloric acid के साथ, जो है, react करोगे, तो यह magnesium chloride बनाएगा, साथ में hydrogen gas बनाएगा, इसी तरह zinc जब hydrochloric acid के साथ, hydrochloric concentrated नहीं लेना, diluted लेना है, तो यहाँ पे zinc chloride बनाएगा, और साथ में hydrogen gas होएगी, यह कब होगा, जब oxygen जो है, react करेगी, ठीक है जी, अगर मैं एक reaction और लिख देती हूँ, इतने sufficient है magnesium को, जब आप sulfuric acid के साथ react करोगे, यह भी diluted लेना है, तो यह magnesium sulfate बनाएगा, और hydrogen जो है, अलग हो जाएगी, इसी तरह, alkali के साथ इसका क्या reaction है, alkali के साथ zinc जब, zinc जब sodium hydroxide के साथ react करेगा, तो यह sodium zincate बनाएगा, Na2 बनेगा, Na2 zincate, प्लस hydrogen, इसी तरह, aluminium जब react करेगा, प्लस sodium hydroxide, प्लस water, तो यह बनाएगा, sodium eliminate, 2 Na, Al2, AlO2, प्लस 3 H2, यह hydrogen gas form करेगा, अब laboratory preparation होती है, laboratory preparation में क्या होता है, कि zinc granule लिए जाते हैं, zinc, यहाँ पे आएगा zinc granule, granule, तो जब आप diluted, sulfuric acid के साथ react कराते हो, तो यह zinc sulfate बनाता है, और साथ में hydrogen gas form करता है, अब इसमें पूछा जा सकता है आपको, कि zinc granule ही क्यों use किये जाते हैं, कि why zinc granule is used, why zinc granule is used, granule is used, क्यों use किये जाते हैं, तो आप इसमें लिखोगे, क्योंकि they contain, इसका answer लिखो, they contain, they contain copper, यह copper contain करता है, as an impurity, उसमें जो है, as an impurity, impurity की form में होता है यह, ठीक है, और साथ में which act as, which act as catalyst, which act as catalyst, यह catalyst का काम करता है, catalyst मतलब rate of reaction बढ़ा देता है, and reaction is faster, reaction is faster, तो reaction को fast कर देता है, ठीक है, और अगर आप pure zinc use करते हो, pure zinc use करते हो, zinc is used, use, so reaction is slow, so reaction जो है, slow हो जाता है, तो इसलिए, जो है, pure zinc का use नहीं किया जाता है, यहाँ पे zinc granule का use किया जाता है, क्योंकि zinc granule में copper as an impurity present होता है, और यह catalyst का काम करता है, catalyst का मतलब होता है, कि यह reaction, rate of reaction को increase कर देता है, और reaction जो slow था, वो fast हो जाता है, लेकिन अगर आप zinc granule की जगा pure zinc use करते हो, तो यह reaction को slow कर देता है, इसलिए इसको use नहीं किया जाता है, pure zinc को, सिर्फ zinc granule यूज किया जाता है, laboratory preparation में, ठीक है, hopes हो कि आपको इतना वीडियो पसंद आएगा, इसका second part मैं दुबारा upload करूँगी, तब तक आप इस वीडियो को समझो, और आपकी book में जितना था, वो मैंने आपको करवा दिया, आप ध्यान से इसको revise करो, और इसी तरह के आपसे question पूछे जाते हैं, ठीक है जी, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, वीडियो को like करो, share करो, channel को subscribe करो, thank you very much.